हेलो माइ लवली फूडीज तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही कूल और रिफ्रेशिंग तर्बूस का जूस इसे बनाना बहुत ही आसान है तो देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए से लिए मैंने 200 ग्राम तर्बूस लिया है दस ग्राम पुदीना के पत्ते नमक लिया है, आदे नीबू का रस लिया है पांच से छे आइस क्यूब्स लिये हैं गानिशिंग के लिए पुदीना की पत्ति नीबू के सलाइस और तर्बूस सबसे पहले तर्बूस के टुकडों को मिक्सर जार में डाल लेंगे इसके बाद पुदीना के पत्ते भी डाल लेंगे इसके बाद आधे नीवू का रज डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे अब इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे में सबसे पहले आइस क्यूब्स डाल लेंगे अब तैयार तर्बूस के जूस को हम छान लेंगे छन्नी में जो पल्प बचा है इसे हम हटा देंगे अब हम पुदीना के पत्ते से गार्निश कर देंगे लेमन की स्लाइस से गार्निशिंग करेंगे हेल्दी और टेस्टी तर्बूस का जूस तैयार है अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब